सावन का पवित्र महीना चल रहा है, ऐसे में शिवभक्त आज सुबह से ही सावन के दूसरे सोमवार को भारी संख्या में भगवान शिव की पूजा करने के लिए शिवालेओं में पहुँच रहे हैं। हिंदू धर्म के अनुसार सावन में भगवान शिव की पूजा करने से सुख सम्रिद्धी बढ़ती है। भगवान शिव खुश होते हैं। भक्तों ने भोले बाबा की विशेश पूजा अर्चना की। प्रियागराज में भी मंदिर में श्रद्धालू बड़ी संख्या में पहुँच रहे हैं। भक्तों ने भूले नात को बैल पत्र, धतूरा, अकोआ के फूल आदी अर्पित किये। दुगधा भी शेक भी किया। वही बड़ी संख्या में महिलाएं भगवान शिव का अधुगधा भी शेक कर मन्नते मांगती दिखी। श्रद्धालू ने शिवजी का अभी शेक कर विशेश पूजा अर्थना की। सावन के दूसरे सुमवार को शिवालय हरहर महादेव और बमबम भूले के जैकारों से गूंज उठे। भक्तों ने उत्सा के साथ भगवान भूलेनात का अभिशेक किया और अपने घर परिवार सहित संपून विश्व के कल्यान की कामना की गई है। मंदर के पुजारी ने जानकारी देते हुए बताया कि इस बार श्रावन मास में पांच सुमवार पढ़ रहे हैं। वैसे तो सावन माह के प्रतेक दिन भूले की भक्ती का अपना अलग ही महत्व है लेकिन सुमवार के दिन भगवान भूले की आरादना करना बहुत ही फलदाई है। आज सावन के दूसरे सोमवार को सुबह से ही भक्तों का शिवालेओं में पहुंचने का सिलसिला शिरू हो गया और हर हर बंबं के जैकारों से शिवाले गुझ उठे भक्तों के द्वारा भग्वान भोले नात का रुद्रा भिशेक किया गया और अपने घर परिवार के कल्यान की मनोकामना की गई है मान्यता है कि सावन में भग्वान शिव की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती है